हलो फ्रेंड्स दिस इपक आज की इस पार्ट में आप लोग बताने वाला हूं वेब.xml फाइल क्या होती है उसका यूज क्या होता है और उसका सिंटेक्स क्या होता है लास्ट में मैं कुछ आप लोगों को इंपोर्टेंट पॉइंट्स भी बताऊंगा वेब.xml से रिलेट यजिया श्ट में अचिए टॉइंट्सम पायल फाइल होती क्या है ध्यान रखना है आप लोगों को वेब.xml फाइल को हम लोग टिप्लॉइमेंट डिस्क्रिप्टर फाइल भी बोलते हैं तो इंस ऊल्सो नोने इस known as also deployment descriptor file deployment descriptor file हम लोग क्यों बोलते हैं क्योंकि जब हम लोग project code deploy करते हैं तो उसकी सारी के सारी descriptions हम लोग provide करते हैं किसके अंदर web.xml file के अंदर अब इसका use क्या होता है ये चीज़ समझ लेते हैं simple मैं आप लोगों को diagram के through explain करता हूँ दखो ये मेरे पास क्या है this is client और ये मेरे पास क्या है this is server ओके अब server पर हमारे पास बहुत सारे servlets file जो हैं वो रहेंगी जी हमारे पास यहां पर बहुत सारी servlets file रहेगी इस servlet file का name है for example login.java और इस file का name है for example register.java तो ये हमारे पास की coding पार्ट यहां पर आ जाएगी ठीक है तो हमारे पास इस type से बहुत सारे servlets जो हैं वो यहां पर created रहेंगे okay server को उपर deploy रहेंगे अब जब भी client हमारे पास कुछ भी request send करता है client जब भी request send करता है तो कौन सा servlet हमारा execute होना चाहिए हम जी कौन सा servlet हमारे execute होना चाहिए for example client यहां पर name provide करता है या फिर url यहां पर कोई भी url provide करता है जैसे slash my login यहां पर वो provide करता है slash my login अब मैं यह चाता हूँ के my login की जब भी वो request send करेगा तो login.java जो हमारे पास servlet है वो चीज execute होना चाहिए तो यह वाला काम के client की request पर हम लोगों को कौन सा servlet execute करवाना है यह चीज हम लोग provide करते हैं किसके through हंजी that is web.xml file के through हंजी हम लोग एक file create करते हैं that is web.xml file clear है चीज और इसके अंदर हम लोग provide करते हैं हमारे that is servlet mapping या फिर servlet configuration point clear है चीज तो servlet configuration या फिर servlet mapping हम लोग provide करते हैं web.xml file के यंदर जो ये decide करता है कि जो भी client request send कर रहा है उस request के according मुझे कौन सा servlet execute करवाना है log in वाला servlet execute करवान है या register वाला servlet execute करवान आ है कोई भी servlet execute करवाना है तो कौन साइआ करवाना है वो decided करता है web.xml file तो ध्यान रखना है आप लोगों को web.xml file बहुत ही important file होती है जब भी आप लोग web application create करते हो तो तो ये तो था simple web.xml file का काम कि वो क्या काम करता है और उसका use क्या होते हैं वो client की request के according servlet को map करवाता है या फिर servlet की configuration contain करता है जिसके through server को ये चीज़ पता लगता है कि इस client की request के according मुझे कौनसा servlet execute करवाना है तो ये हमारे पास use हो गया simple किस चीज़ का web.xml file का टेक है अब बात करते हम लोग web.xml file के syntax की हैं जी इसका syntax क्या होता है हैं जी थर्ड पार्ट पर जो आप लोगों को ध्यान रखना है that is syntax अजी अब इसका syntax क्या होता है ये चीज़ का ध्यान रखना देखो सबसे पहले सबसे पहले हमारे पास tag आता है that is web app यहाँ पर इसके बाद tag के अंदर हमारे पास एक और टेग आता है that is servlet mapping और इस servlet mapping के अंदर हमारे पास दो tags और आ जाते कौन कौन से tag एक आता हमारे पास that is servlet name और एक tag हमारे पास आता है that is url pattern clear यह दोनों tags में आभी close करूंग तो हमारे पास url pattern अगर मैं यहाँ पर बात करूं जैसे यह क्या हमारे पास that is slash my login तो यहां पर क्या रहेगा slash my login जो है वो मैं provide कर दूंगा यहां पर मैं slash my login provide कर दूंगा यह हमारे पास URL pattern tag close हो जाएगा ओके तेक है अब हम लोग क्या काम करेंगे यह हो गया हमारे पास URL pattern और मैं क्या काम करूंगा कोई भी servlet name provide कर दूंगा जैसे for example मैंने यहां पर provide कर दिया ml के name से simple my login था तो mlog name provide कर देते हैं ओके और servlet name जो है वो हम लोग यहां पर जाकर close कर देंगे clearages तो यह हमारे पास क्या हो गया है servlet name जिसके अंदर मैंने कुछ भी नेम कुछ भी लॉजिकल नेम प्रोवाइड कर दिया और URL pattern मैंने provide कर दिया है कि हमारी request जो आ रही है वो किस चीज के लिए आ रही है okay URL pattern हमारा क्या है clearages तो यह हो गया हमारे पास that is URL pattern and servlet name और यहां पर मैं servlet mapping वाला tag close कर दूँगा ओके तो यह तो हो गया हमारे पास first part then हम लोग क्या काम करेंगे एक tag और लगाएंगे that is servlet जिसमें हमारे पास एक tag तो यही वाला आ जाएगा that is servlet name जी that is servlet name जिसके अंदर यही वाला नेम आएगा that is mlog और यहां पर servlet name tag हम लोग close कर देंगे okay then second tag जो हमारे पास आ जाएगा that is servlet class हम जी हमारे पास second आएगा that is servlet class clear जीस और servlet class के अंदर हम लोग provide करेंगे that is login हम जी यहां पर हम लोग provide करेंगे अगर कोई हमारे पास package का name है मैं यहां पर लिख देता हूं simple that is package name अगर कोई भी package name है वो चीज आ जाएगा dot फिर हमारे पास आएगा servlet का name हंजी फिर हमारे पास आएगा that is servlet का name point clear जीस तो यह हमारे पास आए servlet class और यहां पर मैं servlet class को close करवा दूंगा ओके तो यह हमारे पास servlet class close हो गया और यहां पर मैंने servlet tag भी close कर दिया point clear जीस तो यह basic syntax आ जाएगा हमारे पास किस चीज का that is web.xml file का जिसमें हमारे पास यह हो गया हमारे पास that is parent tag इसके अंदर हमारे पास एग tag होता है that is servlet mapping and second tag होता है हमारे पास that is servlet का okay और यहां पर हमारे पास दो चीज आती है हम जी that is URL pattern URL पेटरन के अंदर हमारे पास request कहां से आ रही है and कोई भी servlet name logical servlet name कुछ भी name हम लोग provide कर सकते हैं and second part जब हम लोग provide करेंगे that is servlet tag तो यह जो servlet name हम लोग उने provide किया है यह same होना चाहिए and second part हमारे पास आ जाएगा servlet class that is package name.login कोई भी अगर package name है तो provide करो नहीं है तो directly हम लोग servlet का name provide कर देते हैं तो यहां पर मैंने use में क्या बताय था कि web.xml file का काम क्या होता है वो चेक करता है कि मेरे पास जो url है जो client request send कर रहा उसके according मुझे कौन सा servlet page execute करवाना है तो वो चीज पता चलिए इसको या नहीं पता चला हंजी पता चलिए कि my login जो हमारे पास client ने request send की है जो client the url provide किया है उसके corresponding वो name मैंने provide कर दिया यहां पर और login वाले पार्ट पर वो चला जाएगा login वाले servlet page पर वो चला जाएगा ओके तो यहां पर web.xml file के थ्रू हम लोगोंने servlet configuration जो है वो चीज provide कर दी point clear है चीज तो यह होता है हमारे पास proper syntax web.xml file का जो आप लोगों को ध्यान रखना है ओके ठेक है दन एक और point आप लोगों को ध्यान रखना है के web.xml file हम लोग बनाते कहां पर है हंजी ध्यान रखना है we create web.xml file in हंजी किसके अंदर that is web.xml folder हंजी ध्यान रखना है आप लोगों को हम लोग हमेशा web.xml folder के अंदर web.xml file create करेंगे that means के हमारे पास एक folder होता है जब भी आप लोग project create करते हो तो एक folder होता है eclipse के अंदर web app के name से जिसके अंदर हम लोग html के pages बनाते है clear a cheese या फिर jsp के pages बनाते है okay यहीं पर ही हम लोग folder बनाते है that is web.inf के name से okay और इसके अंदर आप लोग बनाते हो that is web.xml file point clear a cheese okay तो यहां पर आप लोगों को web.inf folder के अंदर web.xml file create करनी है okay ठेक है then एक और last point का और ध्यान रखना है आप लोगों को मैं यहां पर note करके provide कर देता हूं okay ध्यान रखना है आप लोगों को के आज के दिन की अगर हम लोग बात करें अपडेट्स की अगर हम लोग बात करें तो पहले क्या था web.xml file बनाना compulsory था अगर आप लोग जावा की कोई भी app create कर रहे हो अगर आप के दिन जरूरी नहीं है clear is हम लोग annotations का यूज कर सकते हैं जिसके थो हमारी web.xml file जो है वो चीज नहीं बनेगी compulsory अब नहीं है web.xml file create करना clear is तो note के अंदर ध्यान रखना है that is in latest version it's not compulsory to create web.xml file clear is तो latest version के अंदर जरूरी नहीं है web.xml file create करना okay but ऐसा भी नहीं है के web.xml file अब बनती ही नहीं है okay तो project to project depend करता है basically new projects जो बन रहे हैं उसके अंदर web.xml file नहीं बनते okay बट जो पुराने projects already चल रहे हैं उनके अंदर जादा तरह आप लोगों को web.xml file मिलेगी okay तो यह कुछ points हैं जो आप लोगों को ध्यान रखने है ठीक है मैं काम करता हूं यह वाला जो part मैंने आप लोगों को explain किया यह चीज़ एक बार मैं आपको programmatically भी provide कर देता हूं एक बार दिखा देता हूं okay तो देखूं तो यहां पर मैं eclipse open कर देता हूं और यहां पर मैं जल्दी से एक new project create कर देता हूं dynamic web project basically हम लोग create कर देते हैं ठीक है इसका name मैं provide कर देता हूं that is web xml demo के name से कुछ भी name आप provide कर दो ठीक है option मिलेगा that is generate web.xml deployment descriptor okay तो इसको आप लोगों को tick करके रखना है ताकि वो automatically web.xml file create कर दे okay तो यहां पर मैंने कर दी है finish तो automatically हमारे पास एक new project create हो जाएगा और यहां पर अगर आप लोग देखोगे तो web app के अंदर then web आई एने folder के अंदर आप लोगों को web.xml file मिल जाएगी यह देखो point clear is और यहां पर यह इसका coding part भी है web.xml file मैंने बताया था web.xml file के बहुत सारे task है यह servlet configuration या फिर servlet mapping के लिए काम आता है similarly यह jsp mapping हो गया servlets filter mapping हो गया then error page provide करना है आप लोगों को या फिर welcome file आप लोगों को provide करनी है welcome file list तो यह सारे के सारे task हम लोग web.xml file के अंदर ही provide करते हैं ओके तो मैं यहां पर अभी जो other task है मैं उनको अभी remove कर देता हूँ मैं यहां पर क्या काम करता हूँ एक front end page create कर देता हूँ जैसे simple html page में create कर देता हूँ हलां कि आप लोग jsp page भी create कर सकते हो वह आपकी मर्जी है तो web app पर right click करके new यहां पर मैं एक html file create कर देता हूँ that is index के नेम से finish कर दिया है एक file create हो जाएगी और यहां पर मैंने simply ahrf यहां पर मैंने link provide कर दिया है that is click me के नेम से और यहां पर मैंने provide कर दिया that is slash my login ओके तो यह कोई भी link है जो हम लोगों ने provide कर दिया ठीक है अब मैं क्या काम करूँगा एक servlet page भी create कर देता हूँ तो java resources के अंदर यहां पर आप लोगों मिलेगा src main java इसको उपर right click करके new then यहां पर आप लोगों को एक class create करनी है किसके नेम से login के नेम से और एक package भी आप यहां पर create कर दो that is n.sp.backend के नेम से okay finish मैंने कर दिया है तो यह हमारे पास simple एक java class create हो जाएगी और मैं इसको यहां पर बना दूँगा क्या चीज that is servlet तो आप लोगों को करना है extends http servlet यह आप लोगों को उल्रेड़ी पता है मैं पहले भी आप लोगों को कर वा चुका हूँ और यहां पर मैंने do get method data use कर लूँगा do get method मैं यहां पर provide कर सकता हूँ या फिर मैं do post का use कर सकता हूँ या फिर मैं यहाँ पर चाहूँ तो service method का भी use कर सकता हूँ जो मर्जी हम लोग use कर सकते हैं मैं यहाँ पर अभी के लिए चलो service method का use कर लेता हूँ टन ठीक है जिसमें हमारे पास http servlet request request and http servlet response response name के हमारे पास part है और यहां पर यह हमारे पास आगया है proper method, clear चीज यह देखो, ओके, और जो भी इसके अंदर coding part है, मैं अभी के लिए उसको remove कर देता हूँ, ठीक है, और simply आप यहां पर provide कर दो, that is system.out.println, I am in service method, simple आप यहां पर यह चीज प्रोवाइड कर दो, ओके, ठीक है, अब मैं यह च चाता हूँ, कि जैसे ही मैं click me पर click करता हूँ, या फिर login name provide कर देते हैं, कि जैसे ही हम लोग login पर click करें, हमारे पास login वाला page open हो जाए, ओके, एक बार आप directly करके देखो, क्या यह directly open हो जाएगा, अंजी, मैं एक बार project को right click करके, run करके देखता हूँ, यहां पर java application दिखा रहा, ओके, तो आप लोग क्या काम करना, properties पर जाकर, यहां पर project facets पर, यहां पर आप लोग dynamic web application को tick करके, यहां पर आप लोग choose कर देना, that is fifth version, ओके, apply apply and close कर देना, तो अब हम लोग यहां पर right click करके, run run on server करके देखते हैं, server हमारे पास यह रहा, next पर click कर दो, previous वाले project को आप remove कर दो, web xml रहेगा, and then finish कर दो, ओके, और यहां पर इसको do not show this message again पर click कर दिया, okay, button पर press की, and restart पर मैंने click कर दिया, ओके, तो यहां पर आप हमारे पास project जो है, वो execute होगा, और हम लोग check करके देखते हैं, कि क्या वो login वाले page को, या फिर login वाले servlet को execute कर वाता है, या नहीं कर वाता, तो मैंने directly इस पर click किया, तो यह देखो, यह यहां पर क्या बोल रहा है, that is http status 404 not found, clear it is, that means के उसको page नहीं मिला, वो directly, यहां से इस वाले servlet को access नहीं कर पा रहा, अच्या, अगर मैं यहां पर यही login name provide कर दू, कुछ student यह बोलता है, कि sir, यह चीज़ same provide करे तो हो जाएगा, आप check करके देख लो, मैंने same name यहां पर provide कर दिया है, दुबारा से आप project को run करके देखो, यहां पर मैंने finish किया, login पर मैंने click किया, तो यह देखो, again वो error provide कर रहा है, okay, तो यह इस type से directly servlet page को execute नहीं कर वा सकता, हम लोगों को web.xml file का use करना पड़ेगा, clear तो मैं simply क्या काम करता हूँ, my login, हम जी, my login है, हमारे पास URL, तो मैंने इसको copy किया, यहां पर आजो, यहां पर आप लोगों को एक servlet mapping वाला tag यूज करने, जिसके अंदर हमारे पास आ जाएगा, that is URL pattern, URL pattern हमारे पास क्या था, that is my login, और इसके corresponding आप यहां पर servlet name provide कर दो, that is my ml, okay, ml, simple ml मैंने provide कर दिया, then यहां पर आप क्या काम करो, servlet tag यूज कर दो, servlet tag के अंदर आप यही servlet name provide करोगे, और उसके लिए आप लोग servlet class यहां पर provide कर दोगे, servlet class हमारे पास कौन सी है, that is package का name, in.sp.backend, then उसके बाद हमारे पास servlet का name, that is .login, and that's it, clear it is, बस, जब आप लोग इतना part करके run करोगे, अब जब मैं यहां पर इसको project को run करूँगा, तो हमारे पास वो application को start करवा देगा, वो login page को पन करवा देगा, तो जैसे ही मैंने यहां पर click किया, again वो यहां पर provide कर रहा है, http status 404 not found, क्यों, क्योंकि मैंने I think यहां पर slash लगा लिया है, हम लोगों को यहां पर slash लगाने की need नहीं है, तो मैंने यहां पर slash remove कर दिया, अब आप यहां पर जाओ, यहां पर जाकर आप back करके refresh करो, और दुबारा से आप click करो, तो यह देखो, यह यहां पर इसने कुछ भी error provide नहीं किया, आप जाओ eclipse पर, और यहां means के हमारे पास यह directly servlet page को execute करवा देगा, point clear है सबको, तो हम लोग basically web.xml file के through ही servlet pages को access करवाते हैं, ध्यान रखना, अगर हमारे पास दो part है, for example, यहां पर मैंने break tag जो वो चीज प्रोवाइड कर दिया है, और यहां पर मैंने provide कर दिया है, that is register का link, यहां पर मैंने कर दिया for example, myreg, अब मेरे पास यहां पर एक और page है, that is, right click करके मैं यहां पर एक और java class create कर देता हूँ, register के name से finish कर दिया है, और इसको भी मैं servlet create कर देता हूँ, तो extends मैंने कर दिया, http servlet, then यहां पर मैं service method को override कर देता हूँ, service method override हो गया है, यहां पर आप कर दो, that is request and response, और method को proper आप align कर दो, यहां से आप इन चीजों को remove कर दो, simply आप यहां पर print करवा दो, that is, I am in register service method, ओके, यह हमारे पास register का service method आ गया, और यहां पर जाओ, यहां पर आप लिख दो, I am in login service method, ओके, तेक है, अब यहां पर समझो, मैंने यहां पर दो link provide कर दिया, my login and myreg, ओके login के लिए, मैंने यहां पर mapping जो है, वो चीज प्रोवाइड कर दिया, बट register के लिए नहीं की, तो check करके देखते हैं, क्या यह output प्रोवाइड करेगा, जी, क्या यह output प्रोवाइड करेगा, check हम लोग करके देखते हैं, यहां पर मैं इसको remember कर देता हूँ, okay, पर मैंने press किय तो login पर जब मैंने click किया, तो यह part हमारे पास बिल्कुल ठीक चल रहा है, I am in login service method, okay, back जाकर मैंने यहां पर register पर click किया, तो यहां पर error provide कर रहा है, clear is this, तो हम लोगों को जितने भी servlets हैं, हर एक के लिए mapping provide करनी जरूरी है, तो मैं यहां पर again servlet mapping, मैं इस बार register के लिए भ url pattern, हमारे पास url का है, that is myreg, मैंने यहां पर myreg provide कर दिया, और इसके लिए मैंने servlet name provide कर दिया, that is mr, then यहां पर हमारे पास आजाएगा servlet tag, जिसके अंदर मैं same name, यही वाला name, copy करके मैं यहां पर paste कर देता हूं, and हमारे पास आजाएगा, that is servlet class, क्या है हमारे पास in.sp.backend .register, हां जी, चेक कर लेना, यह हमारे पास package का name, and servlet का name, servlet class का name, proper हो, spelling mistake ना हो, ओके, तो मैंने again, दूसरे servlet के लिए भी mapping provide कर दिया, अब आप जब run करोगे, run on server करो, finish कर दो, directly, तो यहां पर यह कुछ error provide कर रहा है, क्या बोल रहे है, starting of tomcat failed, okay, हमारा यहां पर कुछ mistake है, oops sorry, मुझे यहां पर slash भी लगाना पड़ेगा, ठीक है, धियान रखना है, slash आप लोगों को जरूर लगाना है, तो right click करके run as, run on server कर दो, again finish कर दो, तो हमारे पास यह देखो, login पर जोपन हो जाएगा, I am in login service method, और अगर मैं back जाकर मैंने register पर click किया, तो हमारे पास register वाला servlet भी execute हो जाएगा, point clear है जिस सबको, okay, तो जितने भी servlets हैं, अगर आप लोग servlets को access करवाना चाहते हो, तो हम लोग servlet की mapping या फिर configurations provide करते हैं, किस के अंदर, web.xml फाइल के अंद और किस टाइप से configuration से आप लोगों को provide करनी है, ये सारी कि सारी चीज़े आपको proper पता होना चाहिए, okay, so I hope आप लोगों को यहाँ पर web.xml फाइल के बारे में पता चलिया होगा, web.xml फाइल का use क्या होता है, ध्यान रखना, web.xml फाइल का और भी use है, जरूरी नहीं है कि वो सिफ servlet configuration के लिए ही use होता है, वो jsp configuration के लिए भी use होता है, हम लोग filters हो गए, listeners हो गए, वो उनकी भी configurations या फिर mapping हम लोग इसके अंदर provide करते हैं, welcome file list भी हम लोग provide करते हैं, कोई भी error page अगर आप लोगों को map करवाना है, तो वो भी हम लोग web.xml फाइल के अंदर ही provide करत हैं, okay, तो web.xml फाइल के और भी बहुत सारी use है, but main use जो है, वो मैंने आप लोगों को बता दिया है, okay, in case अगर कोई doubt आता है, तो आप लोग comments के अंदर पोच सकते हो, okay, thank you.